नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों बात करेंगे हम F&O की, FUTURES AND OPTIONS। इसकी बात इसलिए ज़रूरी है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा क्वेरीज आती हैं और आप लोगों को भी ये चीज़ें ज़रूर पता होनी चाहिए कि कब हमको FUTURES में ट्रेड करना है, कब हमको OPTIONS में ट्रेड करना है। और क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा लुक्रेटिव होते हैं या आपको लाखों करोड़ों कमाने का वादा भी करते हैं, तो इसलिए इसको जानना बहुत ज़रूरी है। हम दोनों की बात करेंगे FUTURES AND OPTIONS की। सबसे पहले एक चीज़ समझिए कि जब आप कोई चीज़ बाई करते हो बाज़ार में तो उसके पीछे एक मतलब चीज़ होती है, एक बिजनेस होता है। मैं स्टॉक की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब एक स्टॉक जब आप बाई करते हो उसके पीछे एक बिजनेस होता है, लेकिन जब आप एक फ्यूचर बाई करते हो तो उसके पीछे एक स्टॉक होता है, जब आप एक ऑप्शन बाई करते हो तो उसके पीछे एक स्टॉक होता है। यानी कि इनको कहा जाता है डेरिवेटिव, यानी कि ये इससे डिराइव होकर आते हैं, इससे ये बनते हैं। जैसे कि स्टॉक का प्राइस अगर सौ रुपये पे चल रहा है तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि सौ रुपये दस पैसे पे इसके FUTURES की डिमांड हो। मतलब कि आपको आ, ये जो स्टॉक का फ्यूचर है वो सौ रुपये दस पैसे पे बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि ये एक प्रीमियम पे ही चलते हैं। डिस्काउंट बाजार में बहुत तगड़ी मंदी चल रही है तो वहाँ पर डिस्काउंट पे चलते हैं। अभी इतना समझिए, FUTURES जो होगा वो कुछ पैसे महंगा होगा या रहेगा उसी रेंज में। जैसे कि स्टॉक का प्राइस मान लेता हूँ पाँच सौ हो गया, ठीक है, पाँच गुना वो मल्टी बैगर हो गया, तो FUTURES का प्राइस भी पाँच सौ एक रुपये, पाँच सौ दो रुपये ऐसे ही वो चलेगा, ठीक है, उसी रेशियो में बढ़ जाता है, कोई इशू है नहीं। यानी कि डिराइव हुआ है ये कहाँ से, स्टॉक प्राइस से। अब, अब आप एक चीज़ समझ गए होंगे कि FUTURES का मतलब ही है कि आप एक स्टॉक के प्राइस को मतलब पीछे पड़े हो उसके, कि जहां प्राइस स्टॉक का जाएगा वहीं हमारे FUTURES का प्राइस जाएगा। और प्योरली ये चीज़ें डिपेंड करती हैं डिमांड एंड सप्लाई पे, ठीक है। आप इसको समझ गए। अब डिमांड एंड सप्लाई ये मैंने आपको कई बार समझाया हुआ है कैसे काम करती है, ये आप जानते भी होंगे। ज़्यादा डिमांड आ जाएगी तो प्राइस बढ़ जाएगा, ज़्यादा सप्लाई आ जाएगी तो प्राइस गिर जाएगा, ये आप जानते हो, ठीक। अब बात करते हैं OPTIONS की। बिल्कुल यही चीज़ है, डेरिवेटिव ये भी है, ये भी उसी से बन के आया है। अब जैसे होता क्या है कि कोई स्टॉक मान लेते हैं सौ रुपये पे चल रहा है, ठीक है, आपको लग रहा है कि ये स्टॉक एक सौ दस चला जाएगा, आपको लग रहा है, तो पहली चांसेस ये है कि आप स्टॉक ही बाई कर लो। दूसरे चांसेस है कि आप FUTURES बाई कर लो। तीसरा चांसेस है बहुत ही कम पैसे में आप एक सौ दस का कॉल ऑप्शन बाई कर लो। ये मैंने आपको समझाया हुआ है। अगर आप OPTIONS की अलग से मैं वीडियो ला दूंगा आपके लिए, आपको ये बातें पता होंगी। एक होता है कॉल, एक होता है पुट। पुट मतलब होता है कि आप मंदी कर रहे हो, कॉल मतलब होता है आप तेजी कर रहे हो, ठीक है। एक सौ दस की आप कॉल बाई कर लोगे, ठीक। तो इसका मतलब है कि जैसे ही एक सौ दस जाता है तो मान लेता हूँ कि आपका दस हज़ार रुपये लगा है, तो एक सौ दस जाने पे ये दस हज़ार आपका बीस हज़ार हो जाएगा अगर एक दो दिन में ये चला जाता है, ठीक। ये हो गई आपके लिए समझ की बात। दूसरी चीज़, अगर आपको लगती है बाजार, लगता है कि बाजार गिरेगी तो आप नब्बे रुपये का पुट ऑप्शन खरीद लीजिए, ठीक है। ये खरीद भी सकते हो, बेच भी सकते हो। अब सोचिए, मैंने एक सवाल पूछा था कम्युनिटी पोस्ट में और इसीलिए ये वीडियो भी हाजिर है कि अगर कोई बंदा पुट बेच रहा है तो वो क्या कर रहा है। भाई साहब, जब आप पुट खरीद रहे हो यानी कि आप मंदी कर रहे हो, राइट, और जब आप पुट बेचोगे तो यानी कि आप तेजी कर रहे हो। इसको आपको समझना होगा। बाइंग और सेलिंग पे हम वीडियो लाएंगे, उससे पहले अब आपको जो जरूरी है समझना वो ये है कि ये जो derivatives होते हैं वो कैश मार्केट से बहुत ज़्यादा लेवरेज्ड होते हैं। लेवरेज्ड का मतलब है कि यहाँ पर जो एक्सचेंजेस होते हैं वो आपको खुली छूट देते हैं कि भाई आप पाँच हज़ार में ऐसे स्टॉक्स खरीद लो, मतलब स्टॉक का ऑप्शन खरीद लो जो आपको पाँच हज़ार से या तो दस हज़ार पंद्रह हज़ार कर देगा, या तो पाँच हज़ार आपका एक हज़ार बचेगा, पाँच सौ बचेगा। ठीक है, ये चीज़ आप समझ गए। यानी कि ये हाईली लेवरेज्ड पोजीशन होती है। कैसे? जैसे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मान लेता हूँ कि वो आ, अभी चल रहा है चार सौ रुपये पे, राइट। उसकी जो आ, मतलब लॉट साइज है, अभी समझाऊंगा लॉट साइज क्या होती है, वो तीन हज़ार है। मिनिमम आपको तीन हज़ार स्टॉक्स को खरीदना पड़ेगा, तब आप फ्यूचर में पोजीशन बना सकते हो। अब सोचिए कि आप बारह लाख रुपए, ठीक है, बारह लाख रुपए का स्टॉक खरीद सकते हो सिर्फ और सिर्फ दो लाख रुपए देकर। किसको? एक्सचेंजेस को। ये सिंपली सोचिए आपको छः गुना का लेवरेज डायरेक्ट मिल रहा है, उसके बाद भी आपका ब्रोकर आपको दो गुना तीन गुना का लेवरेज दे देता है। तो इसका मतलब क्या है कि आप साठ हज़ार सत्तर हज़ार में बारह लाख की पोजीशन खड़ी कर सकते हो अपनी बाजार में। और अगर स्टॉक दो परसेंट भी भाग गया तो सोचिए कि आप बारह लाख रुपए पे दो परसेंट कमाओगे, यानी कि पच्चीस हज़ार के आसपास आपकी इनकम होगी। और अगर आप इस पर कैलकुलेट कैलकुलेस कैलकुलेशन करोगे तो क्लोज टू फोर्टी फाइव परसेंट के आसपास की आपकी अर्निंग हो जाएगी, जो आपकी एग्जैक्ट वैल्यू लगी थी। इतना हौच पौच हो गया, आपको आसान भाषा में समझाऊंगा। चलूंगा वेब पेज पर, हम आ जाएंगे अपने ब्रोकर की साइट पर। यहाँ पर आपके लिए सारी चीज़ें हम क्लियर करेंगे, एक एक चीज़ समझेंगे। हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात कर रहे हैं। पहले तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का हम प्राइस यहाँ पर रखेंगे कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अभी ट्रेड कितने पे कर रहा है। ठीक है, तीन सौ नब्बे रुपये पे ट्रेड कर रहा है। अब FUTURES जो होते हैं वो मंथली मंथली एक्सपायर होते रहते हैं, उसको आप समझ समझ जाइएगा, बहुत ध्यान से देखिएगा वीडियो को। तो आ, अभी फरवरी बीत चुकी, ठीक है, अब मार्च की ट्रेडिंग होगी। तो आपको पता है कि आ, हमको मार्च फ्यूचर सर्च करना है, एस बी, ठीक है, एस बी आई एन, ठीक है, एस बी आई एन और मार्च लिखना है। उसके बाद आ जाएगा मार्च फ्यूचर, अप्रैल फ्यूचर, मई फ्यूचर, जून फ्यूचर, ये आ जाएंगे। आपको उनको सेलेक्ट करना है। मार्च फ्यूचर सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी, लिक्विडिटी मतलब सबसे ज़्यादा ट्रेड इसी में होंगे, हम इसको सेलेक्ट करेंगे। जैसा कि मैंने कहा आपको यहाँ पर थोड़ा सा प्रीमियम देना पड़ता है अगर आप FUTURES में TRADING कर रहे हो। तीन सौ बानवे रुपये अस्सी पैसे ये, ये चल रहा है, ठीक है। अब आपको पता है कि जिस तरफ स्टॉक जाता है उसी तरफ ये फ्यूचर भी उसका चलता है। मैंने आपको बताया उसी से डिराइव हुआ है तो उसी के हिसाब से चलेगा, ये आपको पता है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पाँच परसेंट ऊपर जाएगा, फ्यूचर भी पाँच परसेंट ऊपर जाएगा, क्योंकि उसी तरीके से डिमांड एंड सप्लाई चेंज हो जाती है, ठीक। अब बात आती है कि अगर आपको पोजीशन बनानी है, चलिए मान लेता हूं कि मुझे state bank of India buy करना है, राइट। मैं आपको दिखा रहा हूं बाई। उसके बाद रेगुलर हम लॉन्ग टर्म के लिए ले रहे हैं, मतलब कि अपनी डिलीवरी में इसको रखेंगे। एक स्टॉक खरीदने के लिए हमको तीन सौ नब्बे देना है, तीन हज़ार स्टॉक अगर हमको खरीदना है तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो कितना हमको देना है, ग्यारह लाख सत्तर हज़ार चार हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है। याद रखिएगा ग्यारह लाख सत्तर हज़ार चार हज़ार पाँच सौ रुपये, ये आप याद रखिएगा इसको।
सॉरी ये तीन हज़ार क्वांटिटी अब होगी ग्यारह लाख सत्तर हज़ार चार सौ पचास रुपये। वो थोड़ा सा ना गणित का उपयोग हो रहा था वहाँ पर। तीन हज़ार क्वांटिटी है, ग्यारह सत्तर चार पचास, ये आपकी बाइंग वैल्यू आएगी। इतना आपको कैश रखना होगा, then you can buy S B I N three thousand quantity, right. अब आपको मैं दिखाता हूँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, यहाँ पर आप आइए, क्वांटिटी देख, क्वांटिटी देख लीजिए, तीन हज़ार है, यहाँ पर आप देख रहे हो क्वांटिटी। उसके बाद अगर आप ओवरनाइट पोजीशन लेकर जाते हो केवल फोर लाख देना है। अभी ये बढ़ इसलिए गया है क्योंकि जो मार्जिन है सेबी ने उसको बढ़ा दी है, तब भी आप देखिए अपॉन थ्री मतलब थर्टी थ्री परसेंट आपको सिर्फ और सिर्फ मार्जिन देनी है अगर आप यही पोजीशन फ्यूचर में खड़ी करते हो। आप ये पोजीशन होल्ड कर सकते हो, मतलब इसको लेकर जा सकते हो घर, एक महीने तक आपके पास ये लिमिट है। एक महीने बाद आपको ये चीज़ जो भी होगी सेल या बाई कर लीजिए, या फिर आप अप्रैल का उस वक्त खरीद लीजिए, इसको बेचकर अप्रैल का खरीद लीजिए अगर आपको कॉन्फिडेंस है तो। तो सोचिए कि आपको सिर्फ थर्टी थ्री परसेंट अमाउंट देना है, आप FUTURES में पोजीशन बना लोगे, आप बारह लाख का माल केवल चार लाख में खरीद ले रहे हो। अभी सोचिए इंट्राडे में अगर आपको यही करना है, एम आई एस ऑर्डर में एक लाख चौंतीस हज़ार। अब सोचिए अगर आपको यही चीज़ कवर ऑर्डर में लेनी है, ठीक है, एक लाख ग्यारह हज़ार। अगर आप थोड़ा सा स्टॉप लॉसेस को आ, मतलब होता है ना कि कंट्रोल कर ले जाते हो, जिस हिसाब से स्टॉप लॉसेस यहाँ पर लगाए जाते हैं, तो ये भी मार्जिन थोड़ी सी कम हो जाएगी, ठीक। तो सोचिए कि एक लाख में आप कितने का सामान खरीद रहे हो, कितने का सामान खरीद रहे हो, बारह लाख रुपए का, बारह गुना का आपका लेवरेज हो गया। और ये चीज़ें, ये चीज़ें अपने हिसाब से इंक्रीज़ भी कर जाती हैं। अभी मार्जिन को लेकर से भी बहुत ही स्ट्रिक्ट हो गई है, फिर भी आप देखिए बारह गुना का आपको मार्जिन मिल रहा है जब आप FUTURES की TRADING कर रहे हो। मैंने आपको दिखा दिया किस तरीके से FUTURES में TRADING की जाती है। और अगर आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया तीन हज़ार क्वांटिटी डायरेक्ट खरीदने जाओगे ग्यारह लाख दीजिए, FUTURES में खरीदने जाओगे तो चार लाख दीजिए, इंट्राडे में कर रहे हो तो एक लाख में काम हो जाएगा, एक सवा लाख में। अब सोचिए कि अगर आप तीन हज़ार क्वांटिटी इंट्राडे में FUTURES की खरीदे हो और एक परसेंट भाग गया स्टॉक आपका, तो क्या होगा? बारह लाख का एक परसेंट कितना, कितना सोचिए, बारह हज़ार कमा रहे हो इंट्राडे में आप, एक परसेंट स्टॉक अगर भाग गया, लगा कितना आपका पैसा, एक लाख, इंट्राडे की बात कर रहा हूँ, तो एक लाख पे अगर आपने बारह हज़ार कमा लिया तो बारह परसेंट का आपका प्रॉफिट हो गया, क्लोज टू आसपास ही रखिएगा, ब्रोकरेज भी इसमें बहुत कम लगती है, आप जाकर कैलकुलेट कीजिएगा। अब बारह परसेंट का, एक परसेंट का लॉस हो गया तो आपका बारह परसेंट का लॉस होगा, क्योंकि आप बारह गुना का लेवरेज लियो जब आप इंट्राडे ट्रेड करते हो। तो देख लिया आपने कितनी भयंकर लेवरेज पोजीशन होती है। अब हम बात करेंगे OPTIONS की। ऑप्शन समझिए, पहले तो फ्यूचर मैंने आपको समझा दिया किस तरीके से फ्यूचर काम करता है, वो मैंने आपको समझा दिया, जहां स्टॉक का प्राइस जाएगा वहीं जाएगा, फ्यूचर में आपको सस्ते मिलते हैं। अब कहा जाता है कि फ्यूचर एंड OPTIONS को एक साथ यूज करना चाहिए, बिल्कुल मैं इस चीज़ से एग्री करता हूं। ये जो प्रोडक्ट्स हैं ये हेजिंग के लिए हैं, इसमें भी बहुत सारी रणनीति होती है। देखिए बजट डे के दिन कितने बढ़िया हमारी रणनीति गई थी, जो हमने ऑप्शन वाली आपको बताई थी किस तरीके से आपको कॉल एंड पुट बाई करके चलना है और वहाँ पर आपको कितना बेहतरीन फायदा हुआ था। अब वही चीज़ हम आपको दिखाएंगे। जैसे कि मान लेता हूँ कि तीन सौ नब्बे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया चल रहा है, ठीक, हमको लग रहा है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया मंडे को चार सौ रुपये चला जाएगा, तो हम क्या करेंगे भाई साहब, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की चार सौ रुपये की क्या खरीदेंगे, हमको बाई करना है ना, मतलब हम पॉजिटिव साइड पॉजिटिविटी देख रहे हैं, तो हम क्या बाई करेंगे, हम बाई करेंगे क्या, कॉल बाई करेंगे। तो हम क्या लिखेंगे, एस बी आई एन, ठीक है। उसके बाद क्या लिखेंगे, 400 कॉल ऑप्शन का मतलब सी ई, तो आ गया State Bank of India March 400 call option. हमने इस पर क्लिक किया, देख लीजिए अठारह रुपये का है। अब अठारह गुणे तीन हज़ार आपको, अगर आप इसको बाई करने जाओगे तो आपको यहाँ पर मार्जिन दिखेगी अड़तीस आठ पचास। अब आपको ये देना है, राइट, ध्यान दीजिएगा अड़तीस आठ सौ पचास ये आपको मार्जिन प्रोवाइड करनी है जब आप इसको इंट्राडे में लेकर जा रहे हो, ठीक है। अभी सोचिए कि आप अगर रेगुलर ऑर्डर पे आते हो, ठीक, इंट्राडे पे आप रेगुलर ऑर्डर पे आते हो, मतलब एम आई एच जिसको कहते हैं, पचपन पाँच सौ आपको देना है, राइट। अगर आप इसको ओवरनाइट लेकर जाना चाहते हो तो भी आपको उतना ही देना है, यानी कि आपको जो कॉल ऑप्शंस होते हैं उसमें कोई भी ओवरनाइट होल्ड करने के लिए आपका ब्रोकर मोस्ट प्रोबेबली अगर आपका ब्रोकर थोड़ा सा बड़ा है तो आपको कोई मार्जिन नहीं देगा। आप इंट्राडे या ओवरनाइट होल्ड करिए, आपको उतना ही देना है। अगर आप कवर ऑर्डर लगाते हो, स्टॉप लॉसेस को मेंटेन करते हो तो आपको कुछ कम मार्जिन देनी पड़ती है, ठीक। अब आप समझिएगा पचपन हज़ार पाँच सौ में आप क्या कर रहे हो, आप एक बड़ा मोमेंटम पाओगे इस, मतलब जो स्क्रिप्ट आप खरीद रहे हो कैसे पाओगे, मैं आपको दिखाता हूँ। हुआ क्या, 25% यहाँ पर डाउनफॉल हमको देखने को मिला है 400 कॉल ऑप्शन में। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कहाँ से गिरा है, आपने ये देखा, ये 4% गिरा है, तो इसका मतलब क्या है कि क्लोज टू ये सोलह रुपये गिरा होगा, चार सौ छः रुपये से 390 पे आया है, सोलह रुपये गिरा, ये 4% गिरा स्टॉक का प्राइस। और जो इसका कॉल ऑप्शन था, ठीक है, जो कॉल ऑप्शन था वो 25% गिर गया। सोचिए कि यहाँ पर कितना ज़्यादा मोमेंटम है। Futures में क्या होता है, आपको लेवरेज्ड पोजीशन दे दी जाती है, मतलब आप पे कर रहे हो 100, मिल रहा है आपको 1200, राइट। यहाँ पर क्या है कि आप जो भी आप मान लेते हैं पचपन हज़ार पे कर रहे हो, और ठीक है, जैसे कि मैं एक मिनट के लिए पुट ले लेता हूँ, 390 वाली पुट आप वहाँ से बेटर समझोगे, तो हम डाल रहे हैं एक मिनट, एस बी आई एन, ठीक है, 390, उसके बाद पुट ऑप्शन हमको लेना है, ठीक है, मार्च का 390 का पुट ऑप्शन। अब देखिए यहाँ पर बहुत ध्यान से देखिएगा, इसकी ग्रोथ कितनी बड़ी है, 80%। क्यों? क्योंकि जो हमने सोचा, क्योंकि उस स्टॉक ऊपर से नीचे आया है, ठीक, और इसी तरफ आया है, जिस तरफ जाता है उसी की बोल बा, उसी की होता है ना कि उसी की तूती बोलेगी। तो पुट की तरफ बाजार चली है, यानी कि बाजार मंदी की तरफ चली है, तो 80%। अब सोचिए, मान लेता हूं कि इसको आप अगर बाई करते उस वक्त जब ये 80% भाग गया है, अभी इसका प्राइस बीस रुपये है, ठीक है, 80% का मतलब ये बारह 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 रुपये के आसपास, बारह बारह क्या बढ़िया, बारह रुपये के आसपास रहा होगा, ठीक है। याद करिएगा, याद करिएगा कि ग्यारह बारह रुपये वाला सामान बीस रुपये का हो जाता है, तो अगर आपने उसको पचपन छप्पन हज़ार रुपये देकर खरीदा है और उस पर अस्सी परसेंट की आपको ग्रोथ मिल गई, तो सोचिए कि आप पैंतीस चालीस हज़ार कमा गए ना, लेकिन इसका अपोजिट भी तो हो सकता है। अगर आप अपोजिट पोजीशन में बैठ गए, ठीक, आप कॉल ना, पुट ना बाई करके आप कॉल बाई करके बैठे हो तो आपका नुकसान होगा, ठीक। ये चीज़ों को आपको बहुत माइन्यूट लेवल पे समझना होगा और ये चीज़ आपको बहुत ध्यान में रखनी होगी कि जब भी हम ऑप्शंस में ट्रेड करें, अगर हम बाई साइड हैं तो हमको बड़े मोमेंटम की एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए, खासकर एक्सपायरी, एक्सपायरी के लास्ट दो तीन घंटों में वो बेस्ट चीज़ होगी। वीकली एक्सपायरी पे आप ट्रेड कीजिए, बजट वाले दिन वाली स्ट्रैटेजी आप जाकर देखिए कितनी बढ़िया हमने आपको स्ट्रैटेजी बताई थी। स्ट्रैटेजी आपको बनानी होगी। अगर आपको लगता है कि फ्यूचर एंड ऑप्शंस में आप आओगे और धूम मचा दोगे, भाई ये चीज़ें हैं ना, अगर आपके फेवर में चली गई तो अस्सी परसेंट बहुत बड़ी वैल्यू होती है। अगर मान लेता हूँ आप दस लॉट में ट्रेड करते हो, पाँच लाख लेकर अस्सी परसेंट कमा गए, पाँच लाख से आप चार लाख कमा गए, भाई साहब भाई साहब भाई साहब चार लाख कमा गए। लेकिन अपोजिट एंगल किसको दिख रहा है? हमको दिखना चाहिए, हम ट्रेडर हैं। तो यहाँ बर्बाद वही चांसेस हैं, नाइन्टी परसेंट चांसेस है, चांसेस हैं आपके बर्बाद होने के। तो यहाँ पर क्या चीज़ काम आएगी? हेजिंग काम आएगी। अक्सर मैं बात करता रहता हूँ, जब से मैं ये आपके साथ जुड़ा हुआ हूँ लगातार आपसे बोलता हूँ कि आपको हेजिंग पे फोकस करना है। अगर आप ऑप्शंस और FUTURES में हो, आपकी पोर्टफोलियो साइजिंग बड़ी है, जैसे कि आप अगर देखते होंगे जो हमारे इंट्राडे ट्रेड्स होते हैं वहाँ पर हम हमेशा FUTURES की बात करते हैं हम पर्सनल लेवल पे, क्योंकि थोड़ा सा ना पोजीशन को मैनेज करना आसान हो जाता है जब आप हेजिंग में जाते हो। हेजिंग में आपको इतना पता होता है कि मैक्स टू मैक्स मेरा लॉस कितना होगा। इंट्राडे में मैं पूरी पोजीशन अपनी हेज करके रखता हूँ, मुझे पता है कि स्टॉप लॉस मेरा कहाँ पर हिट होगा, इतना लॉस लेकर मुझे बाहर आना है। यही चीज़ मैं आपको इंट्राडे TRADING में सिखाता रहता हूँ अक्सर, जब आप वीडियोज़ को देखते होंगे या आपके पास डबल आई ट्रेडर पैटर्न होगा कि भाई साहब पहली चीज़ जो आपको बाजार में आते ही सीखनी है अगर आप ट्रेड कर रहे हो तो क्या सीखनी है, स्टॉप लॉसेस को रखना, स्टॉप लॉसेस को मेंटेन करना। तो अब तक आपने क्या-क्या सीखा? आपने सीखा फ्यूचर क्या होता है, ऑप्शन क्या होता है, किस तरीके से मोमेंटम हम कैच करते हैं। ऑप्शंस में मोमेंटम बहुत तगड़े से जाता है, इसलिए हमें वहाँ पर प्रॉफिट हो जाता है। जैसे कि हम सब कहते हैं यार स्टॉक एक दो तीन चार पाँच दस पंद्रह परसेंट भागता है। ऑप्शन भाई साहब ये तो अस्सी परसेंट का एक नज़ारा है। हम आपको ऐसे भी ऑप्शन दिखाए हुए हैं जो एक एक, एक एक दिन में तो दो सौ, तीन तीन सौ, चार चार सौ, पाँच पाँच सौ, छः छः सौ, सात सात सौ परसेंट भाग जाते हैं। सात गुना एक दिन में होते हैं। ये बायर्स की खूबी होती है। लेकिन बाई अगर आप रोज करोगे तब तो गए, सीखनी होगी एक एक कला। अब यहाँ तक आए हो तो एक चीज़ मैं आपसे कहता हूँ, ट्रेड करना ही नहीं ऑफ फ्यूचर एंड ऑप्शन में तब तक जब तक आपके पास कोई प्लान नहीं है। अब अगर आपको लगता है कि आपकी पोर्टफोलियो साइज बड़ी ही होनी चाहिए हेजिंग करने के लिए, तो ये आप गलत सोचते हो। अगर आपके पास क्लोज टू तीस पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास हैं, आप वहीं से हेजिंग की शुरुआत कर सकते हो। वहाँ पर मैं हेजिंग की बात इसलिए करता हूँ, अक्सर करता रहता हूँ, क्योंकि भाई साहब आपको पता होता है कि व्हाट आर यू लूजिंग, क्या जा रहा है आपका, आपको पहले से पता चल जाता है जब आप हेजिंग पे जाते हो ना। जैसे कि होता है, मैंने जो स्ट्रैटेजी आपको बताई थी वहाँ पर एक रणनीति होती है। अगर इतना ही आसान होता भाई साहब सब पैसे कमा रहे होते। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट यही करूँगा, थोड़ा सा फोकस कीजिए, कुछ मतलब होता है ना, चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए और देखिए मोमेंटम देख पकड़िए बाजार का, जिससे कि आप चीज़ों को सीख सको। तो whatever is your portfolio size, आपको स्टार्ट करना चाहिए सीखना। हेजिंग के बारे में अगर आपने सीख लिया और आपने ये जान लिया कि अगर कोई नेकेड ट्रेड कर रहा है तो आज नहीं तो कल नहीं, एक साल बाद नहीं, दो साल बाद नहीं, पाँच साल बाद नहीं, बर्बाद हो जाएगा। उसकी एक साल, दो साल, तीन साल की कमाई एक दिन में चली जाएगी। लेकिन अगर आपने अपने रिस्क को आइडेंटिफाई करके उसको रखा, जो कि मैं स्टॉप लॉसेस की बात करता हूँ, या तो आपका स्टॉप लॉस डायरेक्टली आप डिफाइन करो या फिर हेजिंग के थ्रू आपका सिस्टम उसे डिफाइन कर दे, तभी आप एक बेटर ट्रेडर बन पाओगे। और अगर शॉर्ट टर्म में आपको पैसा कमाना है, कमाना है, कमाना है, तो आपको ट्रेडर बनना है, बनना है, बनना है, इसके अलावा कोई चारा नहीं है। इन्वेस्टर पता है कौन-कौन लोग बनते हैं? जिनका आपने सौ रुपये का कोई स्टॉक खरीदा, नब्बे आ गया, आप इन्वेस्टर बन जाओगे। लेकिन अगर वही एक सौ एक चला गया, एक सौ दो चला गया, आप ट्रेडर हो, वाह I am a trader. तो आप, होता है ना कि ट्रेडर बाय मिस्टेक मत बनिए, ट्रेडर बाय चॉइस बनिए, ठीक है। इन्वेस्टर बाय मिस्टेक मत बनिए, इन्वेस्टर बाय चॉइस बनिए। और वही चीज़ मैं आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ। जरूरी नहीं कि आप भी एक ट्रेडर बन जाओगे, जरूरी नहीं कि आपके पास टाइम हो, नहीं है तो स्विंग ट्रेड कीजिए, नहीं है तो इन्वेस्टिंग कीजिए। हर चीज़ की आपके पास इंफॉर्मेशन होनी चाहिए जिससे कि आप कम से कम चीज़ों को समझते हुए चल सको। तो बस यही थी वीडियो। जो भी चीज़ें छूटी हैं वो हम अगली आने वाली वीडियोज़ में कवर करेंगे। बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाती है तो आप लोग परेशान कर देते हो, सर इतनी लंबी वीडियो कौन देखता है। तो भाई पैसा कमाने आए हो, चुटकुला देखने थोड़ी आए हो। यहाँ कोई दस घंटे की भी वीडियो में अगर आपको कुछ एक पॉइंट सिखा दे रहा है ना, समझिए बहुत छोटी वीडियो है। तो कोशिश किया कीजिए आप लर्न कीजिए, इन्फॉर्मेशन लेके कुछ मिलेगा। इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो ही आगे जाती हैं, नॉलेज और इन्फॉर्मेशन में फ़र्क होता है, ये आप जानते ही होंगे। तो चलो ये वीडियो जिनको, अ, बेसिक्स पता था उनके लिए कुछ खास थी नहीं, लेकिन उनको भी एक चीज़ लेकर जानी है इस वीडियो से कि हम अपने रिस्क को पहले आइडेंटिफाई करेंगे। अगर मैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का फ्यूचर का एक लॉट खरीद रहा हूं, मुझे पता है कि मैं बारह लाख की पोजीशन साइज बनाया हूं और उस बारह लाख पे मुझे पता है कि मैं कितना बड़ा रिस्क ले रहा हूं। जैसे कि अगर हम एक लाख रुपए दे करके बारह लाख की पोजीशन बना लिए, तो सोचिए कि अगर हम स्टॉक में डेढ़ दो परसेंट का मोमेंटम, अ, पे स्टॉप लॉस लगाएंगे तो सोचिए कि हमारा फिफ्टी परसेंट पैसा तो चला गया ना, अ, ट्वेंटी फाइव परसेंट पैसा तो चला गया ना, ठीक। तो इसी, इसी हिसा-, इस हिसाब से आपको कैलकुलेशन करके बाजार में बने रहना होगा। और FUTURES में TRADING तब तक मत कीजिए जब तक आपके पास बड़ा कैपिटल नहीं है या फिर आप हेजिंग को नहीं समझते हो। जैसे कि यही FUTURES की आप जो बारह लाख की, आ, पोजीशन है उसको बहुत ही छोटे, आ, प्राइस पे भी बना सकते हो। कैसे? जब आप हेजिंग करोगे तो आपका ब्रोकर आपको बहुत ही कम मार्जिन में वो, आ, अपॉर्चुनिटी दे देता कि आप उसमें ट्रेड ले लो। ये सब चीज़ें आने वाले समय में मैं सिखाऊंगा, जिस हिसाब से आपकी तरफ से रिस्पॉन्स मिलेगा। I hope आपको बातें समझ में आई होंगी। हम मिलेंगे फिर से। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, अगर बहुत पसंद आई तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।